फिल्म की शुरुआत साल 1931 के पेरिस शहर से होती है, जहां हेनरी नाम का शख्स जो किसी भी तरह की तिजोरी को खोल सकने में माहिर था, वो एक तिजोरी में से एक हीरा चुराकर अपने बॉस जीन के पास जाता है, जहां जीन के गुंडे एक आदमी को बुरी तरह पीट रहे होते हैं। दरअसल जीन एक क्राइम लॉर्ड या यूं कहे कि इस शहर का सबसे बड़ा माफिया है, जिसके लिए हेनरी चोरी करने का काम किया करता है। हेनरी अब जीन को चोरी किए हुए हीरे देता है, लेकिन जीन को शक था कि हेनरी ने उसे पूरे हीरे नहीं दिए, बल्कि कुछ हीरे अब भी उसके पास है। इसलिए उसे धमकाते हुए कहता है कि यदि मुझे तुम्हारे गद्दारी का पता चला तो ये तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा, जिस पर हेनरी बिना कोई रिएक्शन दिए वहां से चला जाता है। अब आगे हम हेनरी को उसकी गर्लफ्रेंड नेनेट के पास देखते हैं, जिसे वो चुराए हुए हीरे और एक खूबसूरत हार देता है, पर उन्हें इस बात की कोई खबर नहीं होती कि जीन के एक आदमी ने हेनरी को वो हीरे देते हुए देख लिया है। फिर अगले दिन नेनेट हेनरी से कहती है कि उसे शहर की भीड़भाड़ वाली जिंदगी से दूर कंट्री साइड में रहना है, जिस पर हेनरी उसे 6 महीने का समय मांगता है ताकि वो कुछ पैसे जमा कर सके। पर तभी उनके दरवाजे पर कोई आता है, जिससे हेनरी को लगता है कि शायद उनका मकान मालिक किराए लेने आया है, लेकिन दरवाजा खोलने पर उसे पुलिस मिलती है जो हेनरी को हत्या के रूप में गिरफ्तार कर लेती है। दरअसल हेनरी को फंसाने के पीछे जीन का हाथ था, क्योंकि उसके साथी ने खबर कर दी थी कि हेनरी ने कुछ हीरे अपने पास छुपा रखे हैं, इसलिए जीन ने हेनरी को उस आदमी की हत्या के आरोप में फंसा दिया जिसे उसके आदमी पिछली रात बुरी तरह से मार रहे थे। अब इसके बाद हम नेनेट को हेनरी के पास जेल में देखते हैं, जहां वो हेनरी से कहती है कि मैं तुम्हारे लिए कोर्ट में अपील करूंगी, जिस पर हेनरी उसे बताता है कि मुझे जीन ने फंसाया है और वो पूरी कोशिश करेगा कि मैं जेल में ही रहूं, इसलिए तुम मेरी फिक्र छोड़कर खुद पर ध्यान दो, क्योंकि मेरा जेल से बाहर आ पाना लगभग नामुमकिन है। फिर नेनेट के जाने के बाद हेनरी की सेल के पास वाला कैदी उसे लुइस नाम के कैदी के बारे में बताते हुए कहता है कि यदि तुम जेल से बाहर निकलना चाहते हो तो तुम्हें बहुत सारे पैसों की जरूरत पड़ेगी, जो सिर्फ लुइस ही दे सकता है, क्योंकि उसके पास खूब सारे पैसे हैं। अब लुइस के पास पैसे होने की वजह से बहुत से कैदी उसके पैसों को हथियाना चाहते थे, जिस कारण लुइस को एक बॉडीगार्ड की जरूरत थी जो उसकी सुरक्षा कर सके। फिर अगले सीन में हम उन सभी कैदियों को एक शिप पर देखते हैं, क्योंकि उन्हें दूसरी जेल में शिफ्ट किया जा रहा था। जिस दौरान हेनरी लुइस को प्रस्ताव देता है कि यदि तुम मुझे पैसे दो तो मैं तुम्हारी रक्षा कर सकता हूँ, वरना बाकी कैदी तुम्हारी जान ले लेंगे। लेकिन लुइस उसके इस प्रस्ताव को ठुकरा देता है, क्योंकि वो जेल में किसी भी अनजान शख्स पर विश्वास नहीं कर सकता था। इसी बीच हम लुइस के साथी को देखते हैं जो काफी डरा हुआ था, क्योंकि एक हट्टा कट्टा कैदी उस पर लगातार नजर बनाए हुए था। यहाँ हम जान पाते हैं कि लुइस के साथी ने पैसों को एक पोटली में डालकर निगल लिया है और अब सारे पैसे उसके पेट में है। लेकिन ये बात उस हट्टे कट्टे कैदी को पता थी, इसलिए वो रात के समय लुइस के उस साथी का पेट फाड़कर उसके सारे पैसे ले लेता है, जिससे उस बेचारे की मौत हो जाती है। इधर अब लुइस अपने साथी को मरा हुआ देख बुरी तरह से डर जाता है, क्योंकि उसने भी पैसे छुपा रखे।
इसलिए वो अगले ही दिन हेनरी से मिलकर उससे कहता है कि मुझे तुम्हारा प्रस्ताव मंजूर है। पर अब अगली रात फिर से वही कैदी लुइस को मारने आता है, लेकिन हेनरी उसकी कुछ कर पाने से पहले ही उस पर टूट पड़ता है, जहां उन दोनों की लड़ाई की वजह से बाकी कैदी भी जाग जाते हैं, जिसके बाद अब पुलिस वाले आकर उन दोनों की लड़ाई रुकवाते हैं। वहीं अगले दिन उनकी शिप दूसरे शहर पहुंच जाती है, जहां सभी कैदियों को शिप से नीचे उतारा जा रहा था। जिस दौरान जुलोट नाम का कैदी हेनरी से कहता है कि तुम्हें उस दूसरे कैदी को जान से मार देना चाहिए था, पर क्योंकि तुमने उसे जिंदा छोड़ दिया इसलिए वो तुमसे अपना बदला जरूर लेगा। पर इस पर हेनरी बताता है कि मैं बहुत जल्द जेल से आज़ाद हो जाऊंगा, जो सुनकर जुलोट समझ जाता है कि हेनरी जेल से भागने की कोशिश करने के बारे में सोच रहा है। अब इसके बाद वो खुद को घायल कर लेता है ताकि उसे हॉस्पिटल में भर्ती कर दिया जाए। फिर सीन शिफ्ट होकर दूसरे जेल की तरफ मुड़ जाती है, जहां जेल का वार्डन सभी कैदियों को स्पीच देते हुए चेतावनी देता है कि यदि किसी ने यहाँ से भागने की कोशिश भी की तो उसे 2 साल के लिए सबसे अलग रखा जाएगा, और यदि उसने दूसरी बार भागने की कोशिश की तो उसे 5 साल के लिए डिटेंशन में रखा जाएगा। वहीं तीसरी बार भागने की कोशिश करने पर उसे एक ऐसे आइलैंड पर छोड़ दिया जाएगा जो चारों तरफ से समुद्र से घिरा है, जहां से भाग पाना नामुमकिन है। वार्डन अब आगे ये भी धमकाता है कि यदि किसी कैदी ने दूसरे कैदी या जेल के गार्ड की हत्या की तो सबके सामने उसका गला काट दिया जाएगा। अब आगे हम हेनरी और लुइस को एक पुराने कैदी के पास देखते हैं, जो उन्हें बताता है कि यदि वो लोग यहाँ से भागना चाहते तो उन्हें बहुत सारे पैसों की जरूरत लगेगी, जिस पर लुइस कहता है कि पैसों का इंतजाम करने के लिए मुझे वॉशरूम जाना पड़ेगा, जो सुनकर हेनरी समझ जाता है कि लुइस ने अपना पैसा कहाँ छिपा रखा है। अब अगली सुबह सारे कैदियों को पत्थर उठाकर एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का काम दिया जाता है, जहां ज्यादा काम करने की वजह से एक कैदी की मौत हो जाती है। जिस पर अब सीलियर नाम का कैदी हेनरी और लुइस से बताता है कि यहाँ ऐसी मौतें हर रोज हुआ करती है। वहीं बातों ही बातों में हेनरी को पता चलता है कि सीलियर भी इस जेल से भागना चाहता है, इसलिए उसकी उससे दोस्ती हो जाती है। फिर थोड़ा आगे जाने पर उन्हें एक ट्रक मिलता है जो कीचड़ में फंस जाने की वजह से आगे नहीं जा पा रहा था, इसलिए अब ट्रक का ड्राइवर पुलिस वालों से उन्हें आगे तक छोड़ देने की विनती करता है, जिस पर अब पुलिस वाले उस ट्रक ड्राइवर और उसके साथियों को उन कार्ट्स में बैठा लेते हैं जिनमें ये कैदी पत्थर लेकर जा रहे थे। इधर मौका देकर हेनरी उस ट्रक ड्राइवर से सवाल करता है कि क्या तुम हमें नदी पार करा सकते हो, क्योंकि इस काम के बदले मैं तुम्हें काफी सारे पैसे दूंगा। जिस पर अब वो ट्रक ड्राइवर उससे कहता है कि मैं 3 दिनों तक नदी के पास अपनी बोट लेकर तुम्हारा इंतजार करूंगा, यदि तुम 3 दिन में जेल से निकलकर नदी किनारे आ गए तो मैं तुम्हें नदी पार करवा दूंगा। अब अगले दिन सभी कैदियों को ग्राउंड में बुलाया जाता है, जहां वार्डन उनसे बताता है कि मेरी चेतावनी के बावजूद एक कैदी ने यहाँ से भागने की कोशिश करी, जिसने हमारे 2 गार्ड्स को भी मार दिया, इसलिए तुम सभी के सामने उसका गला काट दिया जाएगा ताकि बाकी लोगों को भी सबक मिल सके।
इसलिए वो उस कैदी को ले आता है जो कोई और नहीं बल्कि जुलोट ही था। दरअसल जुलोट वही कैदी था जिसने खुद को घायल कर लिया था ताकि वो हॉस्पिटल में भर्ती हो जाए, क्योंकि वहाँ जेल के मुकाबले कम सुरक्षा होती है। और उसका प्लान ये था कि वो हॉस्पिटल से भाग जाएगा, लेकिन इस सब के चलते उसने दो गार्ड्स की हत्या कर दी, इसलिए जुलोट का गला सबके सामने ही काट दिया जाता है। तब वार्डन उसकी लाश को ठिकाने लगाने के लिए हेनरी और लुइस को कुछ गार्ड्स के साथ जंगल में भेजता है, जहां फिर लुइस जो काफी थक चुका था वो आराम करने के लिए एक जगह बैठ जाता है, लेकिन एक गार्ड उसे आराम करता देख उसे बुरी तरह पीटने लगता है, जो हेनरी से देखा नहीं जाता, इसलिए वो उस गार्ड पर पत्थर मारकर वहां से भाग निकलता है। वहीं इधर लुइस का चश्मा गिर जाने की वजह से वो कुछ देख नहीं पा रहा था, इसलिए वो हेनरी के पीछे नहीं जा पाता। अब आगे हम हेनरी को नदी किनारे उसी ट्रक ड्राइवर के साथ देखते हैं, जहां वो ड्राइवर हेनरी से पैसे की मांग करता है, लेकिन हेनरी का कहना था कि वो उसे पेरिस पहुंचने के बाद दुगने पैसे देगा, क्योंकि अभी उसके पास कोई पैसे नहीं है। पर इतने में वहां जेल के गार्ड्स आकर हेनरी को चारों तरफ से घेर लेते हैं। तब ट्रक ड्राइवर उसे बताता है कि यदि तुम मुझे पैसे दे भी देते तो भी मैं तुमको नदी पार ना करवाता, क्योंकि जेल वार्डन मुझे उन कैदियों को पकड़वाने के पैसे देता है जो यहाँ से भागने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि हेनरी ने जिस गार्ड के सिर पर पत्थर मारा था वो अब भी जिंदा था, इसलिए उसे गला काटे जाने की सजा नहीं दी जाती, पर क्योंकि उसने भागने की कोशिश की थी इसलिए उसे डिटेंशन रूम में डाल दिया जाता है, जहां उसे कुछ भी बोलने की इजाजत नहीं थी, जिसका मतलब यह है कि उसे 2 साल तक बिना कुछ बोले ही वहां रहना होगा। वहां हेनरी को खाने के बजाय किसी तरह का सूप दिया जाता है, लेकिन एक दिन उसके खाने में नारियल आता है, जिसके साथ लुइस की चिट्ठी भी थी, क्योंकि उसने जेल के गार्ड्स को पैसे देकर हेनरी के लिए नारियल भिजवाया था। अब इसी तरह हर रोज वहाँ सूप के साथ नारियल भी आने लगता है, लेकिन वार्डन को इस बात का पता चलने पर वो हेनरी को उस शख्स का नाम बताने को कहता है जो उसके लिए नारियल भेज रहा है, पर हेनरी लुइस का नाम नहीं बताता। तब वार्डन गुस्सा होकर उसकी हर रोज की सूप को आधा करवा देता है और अब हर रोज आधा सूप पीने की वजह से वो कमजोर हो जाता है। साथ ही साथ वो इस कमरे में अकेले रहने के कारण पागल भी हो जाता है। इसलिए वार्डन के आदेश पर जेल के गार्ड्स उसे हॉस्पिटल में भर्ती करवा देते हैं, जहां हेनरी को लुइस मिलता है, जिसे वार्डन ने अपना असिस्टेंट बना लिया था, जिस कारण वो कहीं भी आ जा सकता था। वो हेनरी को पागल समझकर उससे इस बात की माफी मांगता है कि यदि वो उस दिन आराम करने के लिए ना रुकता तो हेनरी की हालत नहीं होती। जो सुनकर अब हेनरी बताता है कि मैं पागल होने का नाटक कर रहा हूँ, जिसके बाद वो लोग जेल से भागने की योजना बनाने लगते हैं। तब लुइस बताता है कि रविवार को वार्डन ने जेल में एक मूवी का प्रीमियर रखा है जिसमें पार्टी भी होगी और यही ऐसा मौका है जब हम लोग यहाँ से भाग सकते हैं। अब आगे हम माचूरेट नाम के शख्स को हेनरी के साथ देखते हैं, जो डॉक्टर्स को चकमा देकर हेनरी के लिए नींद की दवाई ले आया था, जबकि लुइस सीलियर को लेकर हेनरी के पास आता है, जहां वो सीलियर से बताता है कि उसने पहले से एक नाव का इंतजाम करवा लिया है जिससे वो चारों भाग सकते हैं। अब रविवार की रात जब वार्डन और जेल के बड़े अधिकारी पार्टी कर रहे थे तो लुइस उनके ड्रिंक्स में नींद की दवा मिलाकर वहां ले आता है, जिसे पीने के बाद वो लोग सो जाते हैं। लेकिन जेल के गार्ड जो इस पार्टी का हिस्सा नहीं थे वो अब भी जाग रहे थे। तभी लुइस हेनरी के पास आकर बताता है कि उसे जेल से निकालने का छोटा रास्ता पता है, और फिर वो उन तीनों यानी कि हेनरी, सीलियर और माटूरेट को लेकर वहां से भाग निकलता है, जहां अब जंगल में उन्हें कुछ हथियारबंद लोग घेर लेते हैं जो सीलियर के साथी थे। फिर वो लोग उन तीनों को नाव तक पहुंचाकर उन्हें नदी में रवाना कर देते हैं, जहां नदी पार करने के बाद उन्हें समुद्र को भी पार करना था। लेकिन उनकी नाव 4 लोगों का वजन नहीं झेल पा रही थी, इसलिए सीलियर हेनरी से कहता है कि हमें लुइस को नाव से उतारना होगा क्योंकि वो घायल भी है जो हमारे किसी काम का नहीं है। दरअसल जेल से भागते हुए लुइस का पांव जख्मी हो गया था, लेकिन हेनरी सीलियर की बात नहीं मानता, जिस कारण उन दोनों में लड़ाई शुरू हो जाती है, जिसमें सीलियर हेनरी पर भारी पड़ रहा था, जो देखकर अब लुइस सीलियर के गले में एक चाकू घुसाकर उसे जान से मार देता है। और फिर वो तीनों मिलकर सीलियर की लाश को समुद्र में फेंक देते हैं, लेकिन उनका दुर्भाग्य कि थोड़ा आगे जाने पर उनकी नाव समुद्री तूफान में फंस जाती है। और अगले दिन जब उन तीनों को होश आता है तो वो खुद को एक आइलैंड पर पाते हैं, जहां उन्हें कुछ नन्स मिलते हैं। उनमें से एक नन उनकी वेशभूषा देखकर समझ चुकी थी कि वो सभी जेल से भागे हुए कैदी है, इसलिए वो उन तीनों को पुलिस के हाथों पकड़वा देती है। वहीं दूसरी तरफ मोटूरेट जो भागने की कोशिश कर रहा था उसे पुलिस वाले गोली मार देते हैं। और अब क्योंकि हेनरी ने दूसरी बार भागने की कोशिश की थी, इसलिए उसे 5 साल के लिए डिटेंशन में डाल दिया जाता है, जबकि लुइस जिसने वार्डन को धोखा दिया था इसलिए उसे डेविल्स आइलैंड पर भेज दिया गया था। फिर सीन शिफ्ट होकर हमें 5 साल बाद का सीन दिखाया जाता है, जहां अब हेनरी के बाल सफेद हो चुके थे। और फिर वार्डन उसके पास आकर कहता है कि तुम्हें उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, इसलिए अब तुम्हें भी डेविल्स आइलैंड भेजा जा रहा है, जहां तुम बाकी की सजा काटोगे। जिसके बाद अब हम हेनरी को लुइस के साथ डेविल्स आइलैंड पर देखते हैं, जो एकदम समुद्र के बीच काफी ऊंचा टीला था और इस जगह पर ज्यादा गार्ड्स नहीं थे। तब हेनरी लुइस के साथ मिलकर इस जगह से भी भागने की योजना बनाता है, लेकिन लुइस इस बात के लिए मना कर देता है, पर वो हेनरी से वादा करता है कि वो उसकी पूरी मदद करेगा यहाँ से भागने में। अब यहाँ से भागने का एक ही रास्ता था कि हेनरी को काफी ऊंचाई से समुद्र में छलांग लगाना पड़ेगा, पर वो टीला इतना ऊंचा था कि यदि समुद्र की गहराई कम हुई तो हेनरी जमीन से टकराकर मर भी सकता था, लेकिन वो ये जोखिम लेने के लिए तैयार था, इसलिए वो लुइस के साथ मिलकर बहुत सारे नारियल इकट्ठा करता है और उन्हें कुछ इस तरह से बांधता है कि वो एक राफ्ट या यूं कहे कि नाव की तरह हो जाए। अब आगे हम हेनरी को समुद्र में छलांग लगाते देखते जो काफी देर तक पानी से बाहर नहीं आता, जिससे लुइस को लगता है कि उसका दोस्त मारा गया। पर कुछ ही देर में वो समुद्र की सतह पर आकर लुइस को आवाज लगाता है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, जिसके बाद वो नारियल से बने उस राफ्ट की मदद से समुद्र पार कर लेता है। अब मूवी की आखिरी सीन में हमें साल 1959 का समय दिखाया जाता है, जब हेनरी काफी बूढ़ा हो चुका था, जो अपनी डायरी ले जाकर एक बुक पब्लिशर के पास जाता है, जहां वो पब्लिशर से बताता है कि मैंने अपनी जिंदगी के किस्से इस डायरी में लिख रखे हैं जिसे मैं पब्लिश करवाना चाहता हूँ, जिस पर वो पब्लिशर उसकी किताब पब्लिश करने के लिए तैयार हो जाता है। जिसी के साथ ही जेल एस्केप की मूवी यहीं समाप्त हो जाती है। अब बात करें इस मूवी की तो ये एक सच्ची घटना पर आधारित है, जहां जेल का एक कैदी उस डेविल्स आइलैंड से भागने में कामयाब हुआ था और उसने वहां से भागकर वेनेजुएला में शरण ली, जहां रहकर उसने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी।
जिसे Papillon नाम से पब्लिश किया गया। Papillon को पढ़कर फ्रांस के लोगों को पता चला कि हेनरी तो एक चोर था, लेकिन उसे हत्या के जुर्म में उम्र कैद हो गई, पर वो जेल से भागने में कामयाब भी रहा। वहीं 1970 के ज़माने में फ्रांस के मिनिस्टर ऑफ जस्टिस ने हेनरी को वापस से फ्रांस में आकर रहने की अनुमति दे दी, क्योंकि उसका अपराध चोरी का था, जबकि उसने पहले ही काफ़ी सज़ा काट ली थी। जिसके बाद हेनरी ने अपनी बाकी ज़िंदगी एक आज़ाद आदमी की तरह बिताई। जिसी के साथ हेनरी की कहानी यहीं समाप्त हो जाती है और आज के वीडियो में भी इतना ही।
आशा है आपको मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले एक्सप्लेनेशन वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।